कहते हैं हमारी आत्मा में सात गुड होते हैं और इन सातों गुडों को हमें समझना होगा सबसे पहला गुड होता है शांत स्वरूप होना शांती शांती ही तो हमारा असली गुड है सात गुडों में पवित्रता भी आती है डिविनिटी इसलिए कहा गया है I am divine soul मैं पवित्र हूं मैं शांत स्वरूप हूं और तीसरी होती है आनंद स्वरूप आनंद तो हमारी आत्मा के अंदर है हम बाहर कहां खूज रहे हैं चौधी बात होती है ग्यान स्वरूप हमारे अंदर जो ग्यान है जो वास्तविक ग्यान है उस ग्यान को समझना होगा शक्ति स्वरूप हम बहुत शक्ति शाली हैं हमारे अंदर पावर है बहुत ही ज़्यादा शक्ति है और शक्ति को हमें पहचानना होगा सुख स्वरूप अगला गुड़ है सुख सुख तो हमारे अंदर है सुख तो हमें महसूस करना होगा और अगला है प्रेम स्वरू प्रेम की तो परिभाशा यही नहीं की जा सकती है प्रेम तो परमता है प्रेम तो समर्पन है प्रेम तो एहसास है और इन्हें समझते हुए हमें हमारे अंदर जो सात गुड है उन सातों गुडों को ध्यान देना होगा ध्यान रखेगा और बिचार कीजिएगा